नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आप देख सकते हैं एसी का पॉइंट बना था, यहाँ से एसी चल रहा था, कितना खतरनाक से जल गया है। तो हम क्या किए हैं, अभी इसको चलाने के लिए हम डायरेक्ट कर दिए हैं, अंदर से तार को डायरेक्ट जोड़ दिए हैं। और ये प्लग बदलना है, इलेक्ट्रीशियन से बदलवा लेंगे अपना। और ये देख सकते हैं कितने ज़माने वाला स्टेबलाइजर है। और ये आप देख सकते हैं साइड में ही हमारे स्टेबलाइजर के जो वायर लगते हैं, इसको न्यूट्रल बोलते हैं और इसको अर्थ बोलते हैं। हमेशा हरा कलर का ही अर्थ होता है और अर्थ पे ई लिखा रहता है। फेस हमेशा या तो रेड रहेगा या तो येलो रहेगा। कलर पे हम ध्यान देंगे, हमेशा इसी तरह से ही काम करेंगे और लोग इसी तरह से काम करते हैं। ब्लैक को, नीला को हमेशा क्या करेंगे हम, न्यूट्रल समझेंगे और येलो के और रेड को हमेशा हम क्या समझेंगे, इसको फेस। तो हम इसी तरह से हम काम करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी स्टेबलाइजर का केबल इसमें जाके लगी हुई है और ये जो स्टेबलाइजर से आउटपुट हो रही है, आप देख सकते हैं स्टेबलाइजर जो ये आउटपुट हो तो रही है, ये हमारे एसी में जाकर लगा हुआ है। ये डेढ़ टन का गोदरेज कंपनी का एसी है, आप देख सकते हैं। ये काफ़ी पुराना एसी है, यहाँ से सारा चीज़ टूट भी गया है। ये हर एसी, हर कोई कंपनी का भी एसी लेंगे तो ये अक्सर ये टूट ही जाता है, क्योंकि बच्चे तोड़ देते हैं इसको, कोई कंपनी का एसी हो टूट ही जाता है। तो ये हमारा ये सामने आप देख सकते हैं एक ग्रिल है, इसको ग्रिल बोलते हैं। इसी रास्ते हमारा क्या होता है, हवा इसी रास्ते खींचता है, आप देख सकते हैं ये गंदा भी है। इसी तरह से कस्टमर को हम जब एसी इंस्टॉल करते हैं तभी हम लोग समझा देते हैं इसको हर हफ्ते हर पंद्रह दिन पे जैसे गंदा हो इसको साफ कर लिया करेंगे। इसको साफ करेंगे तो ये अंदर का गंदा नहीं होगा। देखिए अंदर का साफ है, क्योंकि वो एयर फिल्टर है जो एयर हवा में हवा को ये छान लेती है और हवा को छान के इसी जाली पे और रुक जाती है गंदगी। देखिए कैसे रुका हुआ है, इसी तरह से रुक जाती है और अंदर का चीज़ बता देता, रहने देता है। चूहा महाराज लोग हर जगह रहते हैं, देखिए इसमें भी चूहा महाराज लोग हैं। और ये हमारा सेंसर का तार है, एक कूलिंग कॉइल पे, एक इसी पे कूलिंग कॉइल पे जाके लगता है। और एक एयर भी सेंसर होगा यहाँ पे, एक कूलिंग कॉइल के बाहर लगता है, ये देख सकते हैं। ये हमारी एयर सेंसर है। यहाँ पे जैक बनी रहती है लेकिन वो नहीं है क्योंकि ये बहुत पुरानी एसी है ना। तो ये जैक देखिए, ये हमारा एयर सेंसर है। यही दो सेंसर मैक्सिमम एसी में ये लगा रहता है। ये हमारी कूलिंग कॉइल है आप नए टेक्नीशियन हैं तो वीडियो ध्यान से देखिए और हम यहाँ प्रैक्टिकली दिखा रहे हैं आपको क्या है। ये हमारी ऊपर की ग्रिल है और ये हमारी कूलिंग कॉयल है, आप दिखा सकते हैं। एयर वाली सेंसर है और टॉप कॉपर वाली सेंसर है जो हमारी थर्मोस्टेट की काम करती है और ये हमारे स्विंग का काम करता है, यही मूव करता है, हमारे हवा को इधर उधर कमरे में देता है यही, और यहीं से ठंडी हवा आती है और यहाँ से कमरे का गर्मी यहीं पे टकराती है और ठंडा होके इस रास्ते बाहर आ जाती है। और ये हमारे क्या सामने पीसीबी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये हमारी ऑन ऑफ की बटन है, रिमोट में भी सारा चीज़ दिया हुआ रहता है। ये हमारे फ़ैन का स्पीड कम बेसी करने के लिए, ये टाइमर के लिए, ये स्विंग के लिए। स्विंग हमारा यही है जो भी हम आपको बताए हैं। सारा चीज़ यहाँ आप करेंगे तो हमारे डिस्प्ले में लाइट जल के आएगी किस पे आप चला रहे हैं। मोड भी दिया हुआ है, मोड भी दबाएंगे तो ये देखिए लिखा हुआ है सारा चीज़ कूल पे है, ड्राई पे है, ऑटो पे है, फैन पे है, तो लाइट जल जल की आएगी। चूहा नहीं काटे होंगे तभी इसको हम ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं। देखिए लग रहा है चूहा नहीं काटा है तो एसी हमारी ऑन हो गई। चूहा महाराज लोग काटे हैं, देखिए सब गंदगी निकल रही है। चूहा लोग काटे हैं, इसको हम बंद कर दे रहे हैं। चूहा लोग हर जगह होते हैं, तभी इसको अंदर हम खोलेंगे और इसको सर्विस करेंगे। उसके बाद देखेंगे क्यों पूरी लाइट जल रही है, कहीं तार और काटे होंगे लोग, और इसको हम सर्विस करेंगे तभी ये पता चलेगा। तो आप इसको देख सकते हैं। सर्विस करने के लिए आज तो हम सर्विस नहीं कर पाए हैं क्योंकि हम सर्विस वाला सामान नहीं लेकर आए हैं और अकेले आए हैं। तो आप देख सकते हैं ये इसी तरह से हमारा window AC होती है और एयर कंडीशनर बोलते हैं इसको। इसी तरह हमारा स्प्लिट एसी होता है, उसमें भी इसी तरह से पीसीबी लगे होते हैं। थोड़ा तरीका तजुर्बा उसमें अलग रहता है, अलग फिट रहता है। काम हमारा जो ये कर रहा है पीसीबी सबको कमान दे रहा है, कंप्रेसर को दे रहा है लाइट, आप फैन को दे रहा है, सारा चीज़ पीसीबी करता है। इसी तरह से स्प्लिट एसी में भी पीसीबी यही सारा चीज़ करता है। तो हम समझ जाएंगे, ये चीज़ जब समझेंगे तो सब कुछ समझ जाएंगे। अक्सर window AC का आप नए टेक्नीशियन ग्रिल खोलते होंगे नहीं खुलता होगा, तो अक्सर लोग मैकेनिक क्या करते हैं, पकड़ के इसको खींचते हैं। तो हम इसको पकड़ के खींचेंगे नहीं, हल्के से इसको क्या करेंगे, यहाँ पे हल्का सा ये फिंगर से, इस वाले फिंगर से इसको दबाएंगे, अंगूठे से इसको आगे की तरफ करेंगे, यहाँ लॉक होती है, तो हम ऐसे करके खोलेंगे तो ये आराम से खुल जाएगी हमारी।
जब भी हम खोलेंगे तो ऐसे खोलेंगे, पकड़ के खींचेंगे नहीं, पकड़ के खींचते हैं तो ही ग्रिल टूट जाती है, बाद में दिक्कत होती है। तो ऐसे काम नहीं करेंगे आप। जब भी खोले तरीके से खोले, कस्टमर सामने खड़ा है और अच्छे से खोले, और कस्टमर के सामने कस्टमर का एसी का लॉक तो तोड़ेंगे या कोई दिक्कत करेंगे, फिर कस्टमर आपको क्या समझेगा कि नए मैकेनिक है, पैसा भी नहीं देगा और उल्टा सीधा बोल के भगा भी देगा। तो हम तरीके से ही खोलेंगे, कोशिश करेंगे कुछ टूटे ना, कुछ टूटे ना, और आराम से खोल के हम अपना या सर्विस करें या कोई प्रॉब्लम है ठीक करके और तरीके से पैसा लें। ज़्यादा जो ज़रूरत हो वही चीज़ बताएं, एक्स्ट्रा ना बताएं उनको। आजकल तो मार्केट में लोग एक्स्ट्रा बता बता के पैसे के मारे ये ख़राब है वो ख़राब है, गैस नहीं है तभी गैस लोग डाल के नहीं डालेंगे फिर भी बोल के पैसा ले लेते हैं। तो करिए इस तरह से, लेकिन ज़्यादा नहीं करना चाहिए इस तरह का। आप तरीके से काम करेंगे, अच्छे से काम करेंगे तो आपका मार्केट में नाम होगा। और तरीके से आप काम करिए, पैसा कमाइए। हम इस तरह से फिर वीडियो लेके मिलेंगे, हम आपको वीडियो में दिखाएंगे पूरा इसका वायरिंग करके। अब वीडियो हमारा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वो भी वीडियो हम बनाएंगे, इसको एसी निकालेंगे, दो लोग रहेंगे तो सारा चीज़ हम बनाएंगे, क्योंकि कैमरा मैन तो भी चाहिए ना एक, हम दोनों हाथ से खोलेंगे आपको बताएंगे, अभी तो हम अकेले हैं। तो तब तक के लिए इतना ही, और फिर हम मिलेंगे इसी तरह से वीडियो लेके नेक्स्ट वीडियो में। और तब तक के लिए बाय बाय गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।